Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. I hope you all are doing well. तो आज मैं IGNOU के दो बहुत ही ज़रूरी अपडेट्स लेकर के आई हूँ, जिन दोनों ही चीज़ों का लास्ट डेट कल है। मैंने सोचा इस पर इमीडिएटली वीडियो बना देनी चाहिए, वरना लोगों के डेट मिस हो सकते हैं। सो, क्या है वो दो बड़े अपडेट्स, आइए देखते हैं इस वीडियो में। वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखिएगा एंड अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं then please like, share and subscribe to my channel. तो सबसे पहले मैंने IGNOU का मेन वेबसाइट ओपन कर लिया है एंड जैसा कि हम जानते हैं कि IGNOU में फ्रेश एडमिशन लेने का लास्ट डेट कल तक एक्सटेंड किया गया है। ये बहुत बार एक्सटेंड होने के बाद I think ये फिर से एक्सटेंड होकर के इकतीस मार्च तक किया गया है। IGNOU में फ्रेश एडमिशन ओडीएल मोड में एंड ONLINE दोनों ही मोड में लेने का, जैसा कि आप देख सकते हैं, फ्रेश फ्रेश एडमिशन थर्टी फर्स्ट मार्च है दोनों केसेस में।
ऑल्सो मैं बता दूं कि ये सिर्फ और सिर्फ ईयरली बेस्ड प्रोग्राम के लिए हैं। जितने भी semester, merit and certificate based program है वो अब बंद हो चुके हैं।
तो ये थी पहली अपडेट, ये थी फ्रेश एडमिशन वालों के लिए। सेकेंड अपडेट है री रजिस्ट्रेशन के लिए। तो मैं री रजिस्ट्रेशन को थोड़ी डिटेल में बताना चाहूँगी because री रजिस्ट्रेशन एक ऐसी चीज़ है जो थोड़े कम लोग जानते हैं एंड उसके बारे में अवेयरनेस बहुत कम है एंड इस वजह से स्टूडेंट्स को बहुत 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 दिक्कत आती है। उनका एक साल या छः महीना बर्बाद हो जाता है, उनकी Fees बर्बाद हो जाती है एंड उसके बाद उनको बिना मतलब के बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है उस एक मिस्टेक को सही करने में। सो I just want कि ये प्रॉब्लम आपको कभी ना आए एंड uh, इसके बारे में आप पहले से ही इतना अवेयर हो जाओ कि जैसे इस चीज़ के अपडेट्स आए आप तुरंत इस चीज़ को ओवरकम कर लो। So that is re registration. Re registration होता क्या है? री रजिस्ट्रेशन जैसा कि हम जानते हैं कि अगर हम फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेते हैं या फर्स्ट सेमेस्टर में एडमिशन लेते हैं तो नेक्स्ट सेमेस्टर या नेक्स्ट ईयर में प्रमोट होने के लिए हमें IGNOU में री रजिस्ट्रेशन कराने होते हैं। अगर ईयरली बेस्ड प्रोग्राम में लेते हैं then जैसे ही हमारा वन ईयर कंप्लीट होता है हमें वो तब कराने हैं। जैसे ही अगर सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम है तो जैसे ही फर्स्ट सेमेस्टर कंप्लीट होगा सेकेंड सेमेस्टर में वैसे हम अपना री रजिस्ट्रेशन करा लेंगे। बहुत सारे बच्चों के साथ ये दिक्कत आती है कि उनको री रजिस्ट्रेशन के अपडेट्स पता ही नहीं चलते या वो ये चेक ही नहीं कर पाते कि वो एलिजिबल हैं कि नहीं री रजिस्ट्रेशन कराने के लिए। तो सबसे पहले बात कि आप जानते ही हैं कि IGNOU में दो सेशंस चलते हैं, जनवरी एंड जुलाई। तो जनवरी वालों का जो री रजिस्ट्रेशन है वो इस वक्त चल रहा है, उसकी भी लास्ट डेट कल ही है थर्टी फर्स्ट मार्च। जैसा कि आप देख सकते हैं online re registration for January session बहुत बार अपडेट की, दसवीं बार अपडेट होकर के अब थर्टी फर्स्ट मार्च हुए हैं। सो जनवरी सेशन वालों के लिए मैं ये ओपन करके दिखा देती हूँ। आप यहाँ पे अपना यूज़र आईडी एंड पासवर्ड डाल करके लॉगिन करेंगे स्टूडेंट पोर्टल पे एंड चेक करेंगे कि आप री रजिस्ट्रेशन के लिए एलिजिबल हैं कि नहीं, एंड अगर एलिजिबल होंगे then आपका री रजिस्ट्रेशन फॉर्म इधर से खुल जाएगा एंड जितनी Fees आपको फर्स्ट ईयर में लगी थी उतनी ही Fees एक बार फिर से लगेगी सेकेंड ईयर में। एंड uh, अगर आप सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम में हो तो पर सेमेस्टर छः सेमेस्टर करके जितनी आपको Fees लगनी है वो उतनी उतनी Fees लगेगी। सो, ये था जनवरी सेशन वालों के लिए। अब है जुलाई सेशन वालों को री रजिस्ट्रेशन कब कराना है। जुलाई सेशन वालों को री रजिस्ट्रेशन के लिए काफ़ी सारा डाउट है because उनके फॉर्म्स अभी तक देखने को नहीं मिले हैं। एंड सिंस उनके असाइनमेंट सबमिशन का डेट आ गया है, उनके जून सेशन वाले एग्ज़ाम के डेट नज़दीक आ रहे हैं, तो उनके मन में ये सवाल है कि जब एग्ज़ाम आया ही नहीं तो रजिस्ट्रेशन क्यों कराना है। ऐसी बात नहीं है, एग्ज़ाम्स का असाइनमेंट्स का इससे कोई लेना देना नहीं है। अगर आपने IGNOU में एडमिशन लिया, अगर आपका वन ईयर या वन सेमेस्टर का टेन्योर कंप्लीट हो गया है, then आपको बिना किसी चीज़ का वेट किए हुए अगर री रजिस्ट्रेशन के नोटिस आए हैं तो उनको ज़रूर बहुत जल्दी से जल्द अपना री रजिस्ट्रेशन करा लेना है। सो जुलाई सेशन वालों के लिए ये अपडेट है कि आपका री रजिस्ट्रेशन आपको जुलाई टू अगस्त के महीने में देखने को मिलेगा, अभी नहीं मिलेगा। सिंस पिछले बार भी ऐसा ही हुआ था, वो जुलाई के आसपास हमें मिला था। So I don't think so कि अभी इस वक्त री रजिस्ट्रेशन जुलाई सेशन वालों के होंगे। अभी आपके इस वक्त असाइनमेंट चल रहे हैं। सो असाइनमेंट के लिए भी मैं एक अपडेट दे देती हूँ कि असाइनमेंट की भी ऑफिशियल सबमिशन की लास्ट डेट थर्टी फर्स्ट मार्च है, बट वो हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट उसके बारे में परसों ही आपको नोटिस देखने को मिल सकता है कि वो तीस अप्रैल तक एक्सटेंड हो गई है। सो, अगर आपने अभी भी अपना असाइनमेंट नहीं बनाया तो आराम से बनाइए, कोई टेंशन नहीं है, कोई हड़बड़ी नहीं है। I am very sure and everybody is pretty sure कि थर्टी अप्रैल तक ज़रूर एक्सटेंड होंगे, because uh, काफ़ी सारे uh, बच्चों से अपडेट मिला कि टेंथ टू इलेवेंथ अप्रैल तक उनके STUDY सेंटर्स में अभी जो एग्ज़ाम चल रहे हैं जनवरी वाले वही चल रहे हैं। सो IGNOU के स्टाफ मेंबर्स वहाँ पे असाइनमेंट्स वो खुद ही डिक्लाइन कर रहे हैं कि वो बाद में आना, आप, आप बाद में सबमिट कर लेना। सो it means कि date will surely be extended and I think कि तीस अप्रैल के बाद भी डेट काफ़ी एक्सटेंड होंगे, but I will not assure you for that, because उससे क्या होगा कि आप अपना टाइमली असाइनमेंट बनाने के जो एक ट्रैक पे हो उससे आप डीरेल हो जाओगे। So if you are making your assignment, make it as soon as possible, ताकि आप अगले आगे की फॉर्म्स, एग्जाम फॉर्म्स भर के आगे की पढ़ाई में एग्जाम्स में लग सको। सो I hope मैंने आपको जो दो अपडेट्स दिए हैं वो आपके काम आएंगे।
Also if you want to see कि अगर आप री रजिस्ट्रेशन के लिए एलिजिबल हैं कि नहीं तो वो कैसे होगा, तो उसके लिए भी IGNOU के ऑफिशियल साइट में ये ऊपर में रजिस्टर ONLINE, यहाँ पे you will click on this and यहाँ से री रजिस्ट्रेशन आप देख सकते हैं, आप इसको यहाँ पे क्लिक करिएगा। सो, इस वक्त जो री रजिस्ट्रेशन आप देखिए, आप को जैसा मैंने बताया, इस वक्त जो री रजिस्ट्रेशन चल रहे हैं वो जनवरी 2022 Session के चल रहे हैं सेकेंड ईयर के, एंड उसकी लास्ट डेट कल की सेट की गई है। तो अगर आपने नहीं कराया री रजिस्ट्रेशन then जल्दी इमीडिएटली जाकर के कराइए, ये बहुत बहुत ज़रूरी चीज़ है। इसके बिना तो सेकेंड ईयर में प्रमोट ही नहीं होंगे आप, एंड आपके ईयर अल्टीमेटली वेस्ट हो जाएंगे। आप अगर सेमेस्टर में हैं तो सेमेस्टर वेस्ट हो जाएगा, इनडायरेक्टली बहुत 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 बड़ा लॉस हो जाएगा। IGNOU में एडमिशन लेने का आपको कोई फ़ायदा ही नहीं मिलेगा।
सो, यहाँ पे और भी इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं कि आप री रजिस्ट्रेशन करिएगा कैसे। ओके, सो ये भी बहुत ध्यान से पढ़ लीजिएगा एंड वो सब पढ़ने के बाद you will check on this box and you will proceed for re registration. So यहाँ पे आते ही you will sign in, आप अपना यूज़र नेम जो आपने अकाउंट बनाया था IGNOU में वो डालेंगे, अपना पासवर्ड डालेंगे, कैप्चा वेरिफिकेशन वगैरह करके you will click on new registration. ऐसा करेंगे तो आपका री रजिस्ट्रेशन का फॉर्म ओपन हो जाएगा, वहाँ से आप री रजिस्ट्रेशन करा लीजिएगा। ऑल्सो अगर आपको जुलाई सेशन वालों को देखना है कि वो एलिजिबल है कि नहीं तो वो कैसे देखेंगे? सो, देखिए, ऐसा नहीं है कि री रजिस्ट्रेशन आप जब चाहेंगे आप तब करा लेंगे। आपका मिनिमम ड्यूरेशन या मिनिमम साइकिल जब तक कंप्लीट नहीं होता है तब तक आपका री रजिस्ट्रेशन भी अलाउड नहीं है। जैसे कि जुलाई सेशन वाले अगर अभी अपना री रजिस्ट्रेशन करने की ट्राई करेंगे तो उनके डैशबोर्ड पे ऐसा एक मैसेज आएगा that minimum term duration for the next term selection is not completed yet, minimum one year duration is required for next term selection. आप समझ ही गए होंगे कि एक साल मेरा कंप्लीट अभी नहीं हुआ है, that's why I am not eligible for re registration right now. अभी जनवरी वाले जिन बच्चों का एक से एक साल कंप्लीट हो चुका होगा, जो ईयरली बेस्ड प्रोग्राम में मैं बात कर रही हूँ, उन लोगों को री रजिस्ट्रेशन करा लेना है। ओके, सो मैंने यहाँ पे आपको दोनों ही सेशंस को एड्रेस कर दिया।
जनवरी सेशन एंड जुलाई सेशन दोनों को ही उनकी री रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग बता दिया है and I am pretty sure कि अब आप री रजिस्ट्रेशन को लेके काफ़ी अवेयर हो गए होंगे, अब आपसे ये कभी मिस नहीं होगा। So for further updates like this stay tune to my channel. Also please like, share and subscribe. Thank you.